नमस्कार दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल फिटनेस ग्रूव में आपका हार दिक स्वागत है आज की वीडियो में हम आपको बताना चाहेंगे कि किस परकार से आप घर पर ही गरेलो नुस्कों के द्वारा नाइट क्रीम तयार कर सकते हैं जिहां एक अच्छी क्वालिटी के नाइट क्रीजने में आपके काफी पैसे खर्च हो सकते हैं एक ऐसी नाइट क्रीम खोजना बहुती मुस्किल होता है जो कि आपको पूरा पोजिशन परदान कर सके कुछ नाइट क्रीम तवचा को गोरा करती है कुछ बढ़ती आयो के असर को कम कर देती है तता कुछ नाइट क्रीम हमारी आँखों के नीचे के काले घेरों को दूर करने में सक्षम होती है इन सबी के लिए सिर्फ एक क्रीम खोजना बहुत ही मुस्किल बात होती है क्या आप पूरा पोशन प्राप्त करने के लिए दरजनों क्रीम खरीदना चाहेंगे कभी भी नहीं यदि आप इन क्रीम के अंदर प्रयोग की गई सामगरियों की लिष्ट देखेंगे तो आपको कुछ जाने माने नाम दिखाई देंगे जैसे कि विटामिन A, अलोविरा, गलिसरिन, गुलाब जल, जैतून का तेल, वे नारियल का तेल त्यादी ये सभी चीज़े आपके घर पर ही उपलब्द हो जाती है आप अपने रसोई में इन सभी चीज़ों को बहुत ही आसानी से प्राप्त कर सकते हैं मतलब कि ये सभी चीज़े आपके रोजमर्रा की जीवन में प्योग होती है और आप इनका ही प्रयोग करते हुए नाइट क्रीम तेयार कर सकते हैं आप लंबे समय तक घर का बना हुआ रात का क्रीम यानि कि नाइट क्रीम को स्टोर करके रख सकते हैं आप अपनी तोचा के प्रकार के अनुसार सामगरी को बदल भी सकते हैं और इनकी सबसे बहतरीन बात ये होती है कि ये पूरी तरह से नैचुरल होती है और इनका प्रयोग करते हुए आप फायदा भी प्राप्त कर सकते हैं और इससे आप बहुत सारे पैसे भी बचा सकते हैं। तो आज हमें इसी टोपिक को कवर करते हुए आपको ये बताएंगे कि किस परकार से आप घर पर ही कुछ घरेलो सामगरियों का इस्तिमाल करते हुए नाइट क्रीम तयार कर सकते हैं। सबसे पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि किस परकार से आप जैतून के तेल का इस्तिमाल करते हुए नाइट क्रीम तयार कर सकते हैं। जैतून का तेल इस क्रीम का मुख्य घर्टक होता है। यह तोचा की नमी को बनाए रखने में शक्षम होता है। अन्य सक्रेय घर्टक इसमें नारियल का तेल होता है। नारियल का तेल हमारी तोचा को स्वेस्त एवम सुन्दर बनाता है। और इनके साथ-सत्त आपको विटामेजE के कैपसूल की जुरूत पड़ती है, जो कि हमारी तोचा की मरमत और रक्षा करता है। जैतून के तेल से नाइट क्रीम बनाने के लिए आपको आदा कव वर्जिन जैतून का तेल, दो चमच नारियल तेल, एक चमच बीज वैक्स यानि की बीज दौरा तयार किया गया मॉम और दो कैपसुल विटामिन E के इस नाइट क्रीम को बनाने के लिए आपको जैतून का तेल, नारियल तेल और 20 वैक्स को यानि की मौम को कम गर्मी के एक सौस पहन के अंदर एक साथ मिक्स करके इन्हें गर्म करना है जब यह अच्छी तरह से पिगल जाए तो विटामिन E के कैपसूल को अच्छी तरह से कुचलने के पस्चाथ सौस पहन के अंदर आप डाल दीजिए और इसके पस्चाथ इन चारो सामगरियों को आप अच्छी तरह से मिशिर करके उन्हें ठंडा होने दीजिए इस क्रीम को आप एक कंटेनर के अंदर डाल कर कमरे के तापमान में रख दीजिए यह आपकी जैतून के तेल की नाइट क्रीम तयार हो चुकी है इसे आप दो से तीन महेने के लिए प्रयोग कर सकते हैं यानि कि दो से तीन महेने तक यह बिल्कुल कराब नहीं होती है इसी परकार से आप ग्लीसरिन नाइट क्रीम भी तयार कर सकते हैं यह क्रीम एक सर्गियों के क्रीम के रूप में काम आती है ग्लीसरिन हमारी तवचा के अंदर नमी को बनाए रखने में मदद करती है नाइट क्रीम तयार करने के लिए आपको एक डबल बॉयलर की जरुत पड़ती है इसके अंदर आप बादाम और नारिल की तेल को डाल दीजी इसके पश्चाद इन्हें आप गरम कर लीजे ताकि सबी सामगरी आपकी पूरी तरह से मिश्रित हो जाए इसके पश्चाद बॉयलर को आजपर से उतार कर इसमें गुलाब जल तता गलीसिन को मिला दीजी अब इस क्रीम को एक बरतन के अंदर स्टोर करके तता रोजाना रात को बिस्तर पर जाने से पहले इसका आप रियोग कर सकते हैं यदि आपकी तवचा सूखी, सुस्त और फटी हुई है तो आप उसके लिए कोकोवा मखन स्किन क्रीम बना सकते हैं कोकोवा मखन स्किन क्रीम सूखी, सुस्त और फटी हुई तवचा के लिए बहुत ही लाबदायक होती है ये हमारी जोर्यों के लिरवे सिबसे अच्छी और उत्तम नायट क्रीम माने जाती है कोकोवा मक्षन स्किन क्रीम बनाने के लिए आपको दो बड़े चमच कोकोवा मक्षन, एक चमच वर्जिन ओलिव ओल यानि की चैतून का तेल और एक चमच नारिल का तेल लेना होता है इन सभी चीजों को आप एक बॉयलर में डाले तथा अच्छी तरह से गरम कर लिए जब यह गरम हो जाए तब सभी चीजों को अच्छी तरह से मिश्रित कर लिजी इसके बाद आप आँच बंद करके उसे ठंडा होने के लिए नीचे उतार दीजी ये आपके क्रीम बनकर त्य सिफाइंग क्रीम यह क्रीम दोश और प्रदूशन के वजह से बुरे प्रभाहों को दूर करने के लिए सबसे अच्छा विकल प्रदान करता है ग्रेंटी से तुचा की असद्यों को दूर करने में मदद मिलती है तता इसके साथ ऐलोवेरा तुचा को स्वस्त बनाए रखने म मददकार होता है इस क्रीम को बनाने के लिए आपको एक चमच ग्रेंटी एक चमच बादाम का तेल एक चमच गुलाब जल एक चमच कोई भी खुस्वदार तेल एक चमच एलोवेरा का रस और एक चमच पीज डेक्स यानि की मद्द मख्यों दोरह तयार किया हुआ मोम इस क इसी तरह से पिघल कर मिश्रित हो जाए तब आप आँच से मिचन को निकाल लीजी और एलोवेरा ग्रीन टी खुस्वदार तेल और गुलाब जल इसके अंदर मिश्रित कर दीजी और उसके पश्याते कंटीनर के अंदर क्रीम को स्टोर करके रख लीजी यह आपकी नाइट इसके इलाज ले बहुती अच्छी तरह से काम करता है आप यह क्रीम भी घर पर तयार कर सकते हैं और इसका डेली उपयोग भी कर सकते हैं अलोवेरा हमारी तवचा को नर्म कोमलोरी हुआ बनाने के लिए पोशन देता है इस क्रीम को बनाने के लिए आपको दो बड़े अच्छी तरह से मिश्रित कर दीजी अब इसके अंदर प्राइम रोज ओयल यानि की बसंदी गुलाब का तेल मिला दीजी और जब यह अच्छी तरह से मिश्रित हो जाए तो इस क्रीम को आप एक बरतन के अंदर स्टोर करकर रख लीजी इसका आप रोजाना प्रयोग कर सक कर सकते हैं आपकी तवचा में ताजगी लाने लिए रात में आप इस क्रीम का प्रयोग अवश्य करें इस क्रीम को त्यार करने के लिए आपको एक चमच दूद क्रीम एक चमच गुलाब जल एक चमच जैतून का तिल और एक चमच ग्लेजी यानि कि चारो सामगरी आपको एक एक चमच लेनी है और इन्हें अच्छी तरह से मिश्रित करने के लिए आप एक blender का प्रयोग कर सकते हैं। आप या तो इनको एक blender के अंदर में श्रिप कर लीजी या फिर एक चमत से अच्छी तरह हिलाते होए जब तक कि सभी गांट खतम हो जाए और एक मुलायम पेश्ट बनकर तयार हो जाए जब इस प्रकार का मुलायम पेश्ट तयार हो जाए तो यह आपकी night cream तयार हो चुकी है क्रीम को आप एक बरतन के अंदर स्टोर करकर रख लीजिए सेब की मदद से भी आप night cream तयार कर सकते हैं एपल night cream से अपनी तवचा को पुने जीवित आप कर सकते हैं सेब आपकी तवचा को पोशन देता है और वह सब चीज देता है जिसकी की इसे जुरूत होती है सेब वि से पांच चमच घुलाब चल और एक चमच जैतून का तेल लेना होता है सेब को सबसे पहले आप दो हिस्सों में काट लीजिए और उनके बीच को अंदर से निकाल दीजिए आप इन्हें चोटे चोटे टोड़ों में आप काट लीजिए और सेब को एक blender में जैतून के तेल के साथ मिश्रित कर लीजिए आप इस मिश्रन को जब तक ब्लैंड करते रहें जब तक की पेश्ट चिकनी नय हो जाए इसके पश्चाद मिक्शेर को एक boiler में डाल कर दीमी आच पर आप गरम कर लीजिए आच से मिश्रन को निकाले और आदा कप गलाब जल इसके अंदर परदे अब इस क्रीम को एक बरतन में श्टॉर करकर आप रख लीजिए इस क्रीम को आप 6 दिनों तक फ्रीज में रख सकते हैं और इसका इस्तिमाल कर सकते हैं तुचा को गोरा करने के लिए आप नाइट क्रिम तयार कर सकते हैं हल्दी तवचा के विभिन समशाओं को दूर करने के लिए पुराने समय से ही एक बढ़े आउपाय माना जाता है चंदन और केसर से और भी निकार आपको मिलता है दही तवचा को चिकनी बनाता है और बादाम आउशक पोशक तत्रप्रदान करता है यह एक प्रभावी घर की बने हुई नाइट क्रीम होती है यदि आप इसका नेमित रूप से प्रियोग करते रहें इस क्रीम को बनाने के लिए आप वो 7-8 बादाम चाहिए आदा कप दही, 1 चमच हलदी पावडर, 1 चम मच चंदन पावडर, 4-5 बुंदे नेमु का रस और इनके साथ 3-4 केसर की किसमे सबसे पहले आप रात बर बादाम को पाने में बिगो कर रख दे अगले सुबह बादाम को छील कर पीस कर उसका एक चिकना पेश तयार कर लीजी अब इसके अंदर आप दही, हल्दी, नीमु का रस, चंदन पाउडर और केसर को मिला दीजी और इन्हें आप तब तक हिलाए जब तक कि यह मुलायम पेश तयार नहीं हो जाए उसके पश्चाद आप एक कंटेनर के अंदर इस क्रीम को स्टोर करके रख लीजी आप इसे भी एक सब्चाद तक फ्रीज में रख कर सकते हैं उसके पश्चाद यह क्रीम खराब हो सकती है एक सब्धा के पश्चाद आप इसका प्रेयोग ना करें तो इस प्रकार से आप इनकुछ नाइट क्रीम का इस्तिमाल करते हुए अपनी तवाचा को यंग गलोइंग वरेडियंट बना सकते हैं तो दोस्तो यदि आपको हमारी ये चोटी सी जानकारी पसंद आई हो तो किरपे से लाइक अवश्य करें और इस जानकारी को अपने मित्रों तक पहुँचाने के लिए किरपे से शेयर करना बिल्कल भी ना भूले यदि अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल फिटनेस को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे तुरंट सब्सक्राइब कर लीजी और नीचे के दिये वे बेल के आईकन को भी क्लिक कर दीजी क्योंकि यदि आप इस आईकन को क्लिक करते हैं तो हमारे द्वारा अपलोड की के सभी वीडियो आपके पास सुचित समय पर नोटिफिकेशन के द्वारा पहुंच जाती है जिनका फायदा उठा कर आप एक स्वस्तो खुसाल जीवन जी सकते हैं धन्यावबाद दोस्तों